2023 का भारत, दुर्जनों का पतन, दुर्जनों का पतन होगा युग परिवर्तन। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। ज्योतिष के दृष्टिकोण से ग्रह स्थिति में समय समय पर होने वाले बदलाव, उनके परिणामों हम सदैव विश्लेषण करते हैं। उस अनुसार आज हम 2023 का भारत इस विषय पर विस्तार से वार्तालाप करने वाले हैं। अंग्रेजी नववर्ष के प्रारंभ में ही गोचर द्वारा एक विशेष ग्रह स्थिति निर्माण हुई है, जो विभिन्न दृष्टियों से अत्यंत महत्वपूर्ण है। एक प्रकार से युग परिवर्तन इस काल में होने वाला है। साथ ही संपूर्ण विश्व पर छाया हुआ कोरोना, युद्ध की स्थिति, ऐसी कई चीजें इस काल में होने वाली है। उन सभी में भारत की स्थिति क्या होगी, किसे परेशानी होगी, ऐसे कई महत्वपूर्ण चीज़ों पर आज हम वार्तालाप करने वाले हैं। इसीलिए आज का भाग अंत तक देखें। साथ ही यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगे तो उसे शेयर अवश्य करें और कमेंट में जय ज्योतिष भी लिखें। हमारे चारों ओर घोर अंधेरा छाया हुआ है, फिर भी हम विचार करते हैं कि हम उन्नति अवश्य करेंगे, आप आगे अवश्य बढ़ते रहेंगे। एक छोटा सा दिया हमारे हाथ में है। 2022 में जब हमने भारत का वार्षिक राशि भविष्य दिया था, तब उसमें हमने कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों से आपको अवगत कराया था और 2022 में वह चीज़ें देखने को भी मिली। उस पिछले वीडियो को आप इसी चैनल पर देख सकते हैं। उसमें हमने जो घटनाक्रम बताया था उसी के अनुसार प्रभाव देखने को मिला। साथ ही हमने बताया था कि 2023 में भारत एक अलग तरीके से विश्व के सामने आएगा और आज पुनश्च हम वही बताने वाले हैं। मुझे ज्ञात है कि हमारे चारों ओर से कोरोना की समस्या घिरी हुई है। तीसरा विश्व युद्ध दरवाजे तक पहुंच गया है। ऐसी स्थिति में 17 जनवरी 2023 को शनि महाराज कुंभ राशि में प्रवेश करने वाले हैं। यह एक अलग स्थिति निर्माण हुई है जिसे हम युग परिवर्तन या और कुछ कह सकते हैं, लेकिन विश्व का एक चक्र होता है। जो चीज़ें नीचे जाती है वह कभी न कभी पुनश्च ऊपर अवश्य आती है। यह आपके लिए थोड़ा आश्चर्यकारक रहेगा।
लेकिन किसी भी व्यक्ति का, शहर का, राज्य का, देश का एक भविष्य एक दिन का नहीं होता। उसमें भी जब हम देश या राष्ट्र का विचार करते हैं तो उसका संबंध हजारों वर्षों से होता है। इस बात को ध्यान में लेते हुए एक अत्यंत अलग विषय आज हम वार्तालाप करने वाले हैं या उसे समझाने का प्रयास करने वाले हैं। भारत, हिंदू, हिंदू धर्म, हिंदू राष्ट्र, इस दृष्टि से विचार करें तो हमारे ऊपर विभिन्न प्रकार की संस्कृतियों का लगातार आक्रमण हुआ है। उस संदर्भ में हमारा इतिहास अत्यंत बड़ा है, फिर भी हमारी संस्कृति आज भी टिकी हुई है। किसी भी अन्य संस्कृति का हमारी संस्कृति में स्वागत किया गया, अर्थात उस कारण विभिन्न प्रकार की समस्याएं भी निर्माण हुई। आने वाले अतिथियों का स्वागत करना और उससे निर्माण होने वाली समस्या, असुविधाओं का सामना करना, यह संस्कृति ने हमें सिखाया था। उस स्थिति में बदलाव तब हुआ जब अंग्रेजों ने हमारे देश में प्रवेश किया। उन्होंने एक अलग ही पद्धति का प्रयोग किया था, अर्थात उनके पहले हमारे देश पर जो भी आक्रमण हुए थे वे सब सामने से थे। विभिन्न माध्यमों द्वारा परेशानी उत्पन्न की जा रही थी, लेकिन अंग्रेज हमारे देश में व्यापारी बनकर आए थे और बाद में राज्यकर्ता बन गए। उन्होंने धीरे-धीरे हमारी संस्कृति को ठेस पहुंचाना शुरू किया। हमारी ही संस्कृति को हमारे ही सामने अलग पद्धति से दर्शाया गया, उसका एक अलग चित्र हमें दिखाया गया। वास्तव में देखा जाए तो कोई भी चीज़ परिपूर्ण नहीं होती, छोटी बड़ी कमियां हर चीज़ में पाई जाती है, जो हमारी संस्कृति में भी निश्चित रूप से थी, लेकिन उन कमियों को एक अलग पद्धति से दर्शाया गया। दूसरे महा विश्व महायुद्ध के बाद कहा गया कि अब पुनश्च विश्व युद्ध होना नहीं चाहिए, युद्ध में अति विनाशक शस्त्रों का उपयोग करना नहीं चाहिए। अब यही बात हमारी संस्कृति में महाभारत के युद्ध के बाद कही गई थी, लेकिन उस चीज़ का परिणाम यह हुआ कि शस्त्रों के संदर्भ में हम कहीं न कहीं पीछे रह गए, अर्थात अन्य कई चीज़ों में हम संपूर्ण विश्व के आगे थे, केवल शस्त्रों के संदर्भ में हम पीछे थे। उसी चीज़ का अंग्रेजों ने लाभ उठाया। हमारी संस्कृति, हमारा धर्म, ईश्वर भक्ति में हम अटके अटक गए और धीरे-धीरे हमारे संस्कारों को कुसंस्कारों में बदला गया। एक प्रकार से हमारी संस्कृति को नीचा दिखाया गया, जिससे धीरे-धीरे ऐसी स्थिति निर्माण हुई कि हम स्वयं अपनी संस्कृति को पिछड़ी हुई मानने लगे।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
जब मनुष्य अपना सम्मान गंवा देता है, तब सब कुछ गवा बैठता है। उसकी लड़ने की शक्ति लुप्त हो जाती है, जो हमारे साथ हुआ। भगवत गीता कई लोगों ने पढ़ी होगी या सुनी होगी। उसे जब जब हम पढ़ते हैं या समझने का प्रयास करते हैं, तब तक अलग, उसका एक अलग ही रूप सामने आता है। गीता के अनुसार जैसा हमें पता है कि अर्जुन हताश होकर शस्त्र नीचे रख देता है, वहाँ एक अंतर्विरोध की स्थिति निर्माण होती है। अर्थात अर्जुन कुछ और प्रश्न पूछता है और भगवान श्री कृष्ण उसे उत्तर कुछ और ही देते हैं। अर्जुन जो प्रश्न पूछता है वह व्यक्तिगत होते हैं, अपने संदर्भ में, परिवार के संदर्भ में वह प्रश्न होते हैं। भगवान श्री कृष्ण उसकी बातों को नज़रअंदाज करते हैं और उसे हमारा धर्म, धर्म का सम्मान करने की सीख देते हैं। अर्थात अर्जुन के प्रश्न व्यक्तिगत होते हैं, मेरे भाई, मेरे चाचा, मेरे गुरुओं के विरोध में जाना, उनके साथ युद्ध करना मेरे लिए संभव नहीं, ऐसा वह कहता है। लेकिन श्री कृष्ण उसे समझाते हैं, यही तुम्हारा धर्म है, यही तुम्हारा कर्म है। साथ ही वे अर्जुन के मन में सम्मान को जगाते हैं। यह सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है। यह ज्ञान हमें गीता से मिलता है, जिस कारण भगवत गीता आज के समय काल का सबसे बड़ा मोटिवेशनल ग्रंथ है, ऐसा हम कह सकते हैं। जीवन के सभी प्रश्नों के उत्तर उससे हमें प्राप्त होते हैं। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को सबसे पहले अपने सम्मान के संदर्भ में समझाते हैं। अपना सम्मान, परिवार का सम्मान, धर्म का सम्मान करने को कहते हैं। तुझे जो कुछ करना है वह धर्म के लिए करना है, अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए नहीं। वह सम्मान तुझे जीवित रखना है। हजारों वर्षों के बाद जब तेरा नाम लिया जाए तब वह धर्म के रक्षणकर्ता के रूप में लिया जाना चाहिए। यह ज्ञान हमें गीता से मिलता है। लेकिन अंग्रेजों द्वारा हम पर स्लो पॉइजनिंग किया गया, जिस कारण हम उस ज्ञान को धीरे-धीरे भूलते चले गए। धीरे-धीरे हम हमारा सम्मान भूलते चले गए और दूसरों की चीज़ें हमें पसंद आने लगी। कुछ समय तो स्थिति यहाँ तक पहुँची कि हम हिंदू हैं यह बोलने से भी हम डरने लगे। प्रतिदिन मंदिर में जाना, धर्म की प्रमुख परंपराओं को मानना या उस अनुसार आचरण करना पिछड़ापन है, ऐसा चित्र निर्माण किया गया। यह स्थिति भारत स्वतंत्र होने के बाद भी कई वर्षों तक बनी रही, क्योंकि स्वतंत्र देश को मिला था, लेकिन कहीं न कहीं हम मानसिक रूप से स्वतंत्र नहीं हुए थे। जैसे जैसे हम हमारा सम्मान भूलते गए, वैसे वैसे हमारा देश पीछे रहता गया। लेकिन आज स्थिति बदल गई है। कहीं न कहीं अब हमें लगने लगा है कि यह गलत है।
अब प्रश्न ऐसा है कि इस बात का आज क्या संबंध है? तो जो चेतना भारतीयों में उत्पन्न हुई है उसे बल देने के लिए शनि महाराज कुंभ राशि में आने वाले हैं।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
एक जनवरी 2023 का गोचर यदि हम देखें तो वह हमें कुछ अलग ही दिखाई देता है। गुरु महाराज मीन राशि अर्थात अपनी जल तत्व की राशि में और प्राकृतिक कुंडली के व्यय स्थान में विराजमान है। गुरु का अर्थ धर्म होता है, वह अध्यात्म के कारक है। आज भले ही वे स्वराशि में, लेकिन उनकी दो राशियां हैं। एक धनु राशि जो प्राकृतिक कुंडली के धर्म स्थान में आती है और दूसरी मीन राशि जो प्राकृतिक कुंडली के व्यय स्थान में आती है। गुरु महाराज जब धर्म के स्थान से कार्यान्वित होते हैं तब हमें धर्म सिखाते हैं। वहाँ हमें जो गुरु मिलते हैं वे श्री कृष्ण के समान होते हैं, लेकिन वही गुरु महाराज जब प्राकृतिक कुंडली के व्यय स्थान में अर्थात अपनी मीन राशि में होते हैं तब हमें अध्यात्म की ओर लेकर जाते हैं। धर्म स्थान के गुरु महाराज से हम धर्म का रक्षण करना सीखते हैं और व्यय स्थान के गुरु महाराज से हम अध्यात्म सीखते हैं। एक जनवरी 2023 को गुरु महाराज मीन राशि में होंगे। शनि महाराज 17 जनवरी को राशि परिवर्तन कर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। उससे पहले वे मकर राशि में विराजमान है। वहाँ शनिदेव के पिता एवं आदर्श शत्रु माने जाने वाले रविदेव 14 जनवरी को प्रवेश करेंगे, अर्थात 14 जनवरी से 17 जनवरी तक वह एक ही राशि में रहेंगे। रवि का अर्थ सत्ता, शक्ति होता है और शनिदेव को सामान्य जनता का कारक कहा जाता है। अब वहाँ मकर राशि में रवि देव निर्बली है और शनि देव स्वराशि में है। उससे आगे जाकर जब हम देखते हैं तो 17 जनवरी को शनि देव कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और रवि देव मकर राशि में ही रहेंगे। तब शनि देव की शक्ति अधिक बढ़ जाएगी, क्योंकि तब वे अपनी मूल त्रिकोण राशि में होंगे, प्राकृतिक कुंडली के इच्छा पूर्ति के स्थान में होंगे। वहां से उनकी दृष्टि मेष राशि के राहु पर होगी और उन दोनों में गुरु महाराज विराजमान रहेंगे। साथ ही शनि महाराज के व्यय स्थान में उनके ही राशि में रवि देव निर्बली अवस्था में रहेंगे। इस संपूर्ण स्थिति का परिणाम यह होगा कि अब जिन्होंने अपनी सत्ता, संपत्ति, अधिकारों का दुरुपयोग किया है, शक्ति का दुरुपयोग किया है, उनके लिए यह समय बड़ी परेशानी का रहेगा।
यह समस्या भारत के साथ संपूर्ण विश्व में आएगी। जिन्होंने भी अपने अधिकारों का, अपने पैसों का, संपत्ति का, शक्ति का दुरुपयोग किया है, उन सभी को परेशानी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि शनि महाराज विश्व के न्यायाधीश माने जाते हैं और वे 17 जनवरी के बाद एक अलग तरीके से कार्यान्वित हो गए। एक प्रकार से युग परिवर्तन के इस समय काल होगा, क्योंकि कई वर्षों से जो शुरू है वह अब बदलने वाला है। बदलाव सृष्टि का नियम है और उस बदलाव का अब समय आ गया है। अब वर्तमान स्थिति की बड़ी समस्या कोरोना है। क्या कोरोना पुनश्च आएगा? तो हाँ, वह आएगा, लेकिन हमारे देश को उससे अधिक परेशानी नहीं होगी जो अन्य देशों को होने वाली है या हो रही है। चीन, यूरोपीय देश या हमारे पड़ोसी सभी देशों को उसकी परेशानी होगी, लेकिन उस तुलना में भारत को थोड़ी कम परेशानी होगी। अर्थात इस बात का आपको बड़ा आश्चर्य लगेगा। कई लोग इस पर अविश्वास दर्शाएंगे, ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन यह अवश्य होगा। भारत को कोरोना से परेशानी होगी, लेकिन अन्य देशों की तुलना में वह सीमित रहेगी। जिन्होंने भी गत समय काल में अपने अधिकारों का, शक्तियों का दुरुपयोग किया है, उन्हें अधिक परेशानी उठानी पड़ेगी। सामान्य जनता को उस तुलना में थोड़ी कम परेशानी होगी। जो परिश्रम करते हैं, ईमानदारी से अपना काम करते हैं, उन्हें अधिक परेशानी उठानी नहीं पड़ेगी। जो सत्ता में है लेकिन धर्म के मार्ग पर है, सत्य के साथ है, उन्हें भी परेशानी उठानी नहीं पड़ेगी, लेकिन अन्य लोगों को परेशानी का सामना अवश्य करना पड़ेगा, क्योंकि शनि महाराज न्याय करने के लिए आने वाले हैं। इस संपूर्ण प्रक्रिया में जब हम कुंडली को देखते हैं तो शनिदेव के पीछे रविदेव है, उसमें भी वह निर्बली है। शनिदेव के आगे गुरु महाराज है, वे मीन राशि अर्थात अपनी जलतत्व की राशि में विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि शनि और राहु इन दोनों ग्रहों के पाप कर्तरी में अटके हुए हैं। गुरु महाराज के आगे मेष राशि में राहु ग्रह विराजमान है, जो शनिदेव का मित्र ग्रह माना जाता है। उसी समय मंगल ग्रह, जिसे हम ग्रहों का सेनापति कहते हैं, वह वृषभ राशि अर्थात अपने शत्रु ग्रह की राशि में रहेगा। उसमें भी 12 जनवरी तक वक्री अवस्था में रहेगा। उसके बाद वृषभ राशि में ही मार्गी होगा। परिणाम स्वरूप आज तक जिन्होंने अपने अधिकारों का, शक्तियों का दुरुपयोग किया है, उन्हें परेशानी अवश्य होगी, इतनी कि उन्हें अपना मार्ग बदलना पड़ेगा। उसके बाद 2023 में ही जागतिक स्तर पर युद्ध की स्थिति निर्माण होगी।
उसमें हमारा भारत देश तटस्थता की भूमिका लेगा, अर्थात केवल तटस्थ न रहते हुए उचित समय पर भारत भी युद्ध में प्रवेश करेगा, लेकिन उन्नति के साथ भारत को उचित सम्मान भी मिलेगा। कोरोना की समस्या का भी भारत देश सक्षमता से सामना करेगा। उसके बाद आर्थिक, सामाजिक जैसे विभिन्न क्षेत्रों में भारत की बड़ी उन्नति होगी। इसीलिए आने वाला समय भारत के लिए, भारतीयों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। एक प्रकार से युग परिवर्तन का यह समय काल होने वाला है। उसके स्वागत के लिए हमें तैयार रहना है। इस प्रकार 2023 का भारत इस विषय को समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। यह जानकारी आपको यदि अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय ज्योतिष अवश्य लिखें। अगले भाग में हम नवीनतम जानकारी के साथ पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।